नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका CG education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहां पर आपको छत्तीसगढ़ के कॉलेज, यूनिवर्सिटी और स्कूल की न्यूज़ लगातार मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो पहली जो खबर आ रही है वो रायपुर से रविशंकर विश्वविद्यालय को लेकर आ रही है। तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय ने सेमेस्टर परीक्षाओं के ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख बढ़ा दी है। अब स्टूडेंट 6 अगस्त से लेकर 12 अगस्त तक बिना विलंब शुल्क के परीक्षा आवेदन भर सकते हैं। उसके बाद दूसरी खबर भी रायपुर से ही आ रही है। तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय से संबद्ध शासकीय और अशासकीय महाविद्यालयों के प्राचार्यों की ऑनलाइन बैठक में नैक मूल्यांकन की तैयारियों को मिशन मोड पर लेने के निर्देश दिए गए हैं। कुलपति प्रोफेसर के एल वर्मा ने कहा कि शिक्षा गुणवत्ता के लिए सभी पात्र कॉलेजों का नैक मूल्यांकन अनिवार्य है। बैठक में उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन जल्द से जल्द पूरा कराने के लिए कहा गया है ताकि शीघ्र रिजल्ट की घोषणा की जा सके। प्राप्त जानकारी के अनुसार रविशंकर विश्वविद्यालय से संबद्ध 144 शासकीय और अशासकीय महाविद्यालय ऑनलाइन बैठक में शामिल हुए। बैठक की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर वर्मा ने की। इसका संचालन बैठक में यह बात सामने आई कि ज़्यादातर कॉलेजों में उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पूरा हो चुका है। साइंस कॉलेज, छत्तीसगढ़ कॉलेज समेत कुछ कॉलेजों में मूल्यांकन या अंक अपलोड करने की प्रक्रिया बाकी है। जिन विषयों के मूल्यांकन बाकी है उसमें छात्रों की संख्या कम बताई जा रही है। बैठक में तिरपन हजार कॉपियों के बाद भी दुर्गा कॉलेज द्वारा मूल्यांकन प्रक्रिया सफलतापूर्वक कराए जाने की तारीफ हुई है। उसके बाद अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर HEMCHAND YADAV विश्वविद्यालय की ओर से खबर आ रही है। तो HEMCHAND YADAV विश्वविद्यालय द्वारा सत्र 2020-21 की वार्षिक परीक्षाओं के आठ परीक्षा परिणाम विश्वविद्यालय द्वारा घोषित कर दिए गए हैं। यह जानकारी देते हुए विश्वविद्यालय के परीक्षा उप कुल सचिव डॉक्टर राजमणि पटेल ने बताया कि सेमेस्टर परीक्षाओं की तरह वार्षिक परीक्षाओं में भी ऑनलाइन ओपन बुक परीक्षा में विद्यार्थियों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। अभी तक घोषित परीक्षा परिणामों में एमए भूगोल के नवासी प्रतिशत, एमए इतिहास का इतिहास अंतिम का परीक्षा परिणाम अंठानवे प्रतिशत, PG diploma in hotel management का पचहत्तर प्रतिशत तथा एमएससी अंतिम गणित का अट्ठासी प्रतिशत, एमए पूर्व दर्शन शास्त्र का परीक्षा परिणाम हंड्रेड प्रतिशत तथा एमए अंतिम दर्शन शास्त्र का परीक्षा परिणाम बयानवे प्रतिशत रहा। बीएससी बीएड भाग चार बी लाइब्रेरी में सौ प्रतिशत परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। पीजी डिप्लोमा इन योगा का परीक्षा परिणाम पचहत्तर प्रतिशत रहा। डॉक्टर राजमणि पटेल ने बताया कि विश्वविद्यालय स्नातक एवं स्नातकोत्तर के अंतिम वर्ष की कक्षाओं के परिणाम पहले जारी करने का प्रयास कर रहा है।
विश्वविद्यालय के अधिष्ठाता छात्र कल्याण डॉक्टर प्रशांत श्रीवास्तव ने बताया कि आगामी सेमेस्टर परीक्षाओं तथा प्रायोगिक परीक्षाओं एवं नए शैक्षणिक सत्र में प्रवेश पर चर्चा करने के लिए विश्वविद्यालय की कुलपति डॉक्टर अरुणा पलटा ने 6 अगस्त को दोपहर दो बजे सेमेस्टर कक्षाएँ संचालित करने वाले महाविद्यालय के प्राचार्यों की ऑनलाइन बैठक लेगी। स्नातक स्तर पर प्रथम वर्ष में ऑनलाइन रूप से प्रवेश हेतु विश्वविद्यालय को प्रथम सप्ताह में अड़तीस हज़ार पाँच सौ चालीस आवेदन प्राप्त हुए हैं। बीस अगस्त 2021 तक प्राप्त आवेदनों को प्रावीण्य सूची बनाने हेतु महाविद्यालय को प्रेषित किया जाएगा। इस वर्ष सर्वाधिक आवेदन बायोलॉजी विषय में विभिन्न महाविद्यालयों में प्रवेश हेतु प्राप्त हुए हैं। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो यहाँ पर कॉलेजों में बीए, बीकॉम, बीएससी में प्रवेश लेने के लिए कोई परीक्षा नहीं होगी। बारहवीं के नंबरों के आधार पर मेरिट तैयार कर सीटें आवंटित की जाएगी। कॉलेजों में प्रवेश के लिए पहली लिस्ट 18 अगस्त को जारी होगा। इसके अनुसार छात्रों को संबंधित कॉलेज में सात दिन के भीतर प्रवेश लेना होगा। वहीं दूसरी ओर पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय अध्ययनशालाओं में संचालित विभिन्न कोर्स के लिए इस बार एंट्रेंस एग्जाम आयोजित किया जाएगा। विश्वविद्यालय ने इसकी तैयारी कर तैयारी कर ली है। अफसरों का कहना है कि एग्जाम का आयोजन ऑनलाइन होगा, इसके लिए जल्द गाइडलाइन जारी होगा। कॉलेजों में ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर और पीजी प्रीवियस में प्रवेश के लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। रविशंकर विश्वविद्यालय से करीब डेढ़ सौ कॉलेज संबंध है। इस कॉलेज में फर्स्ट ईयर की करीब तीस हजार सीटें हैं। इनमें प्रवेश के लिए इस बार भी परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी। बारहवीं के नंबरों के आधार पर सीटें आवंटित की जाएगी, यानी जिन्हें बारहवीं में अधिक नंबर मिले हैं उनके लिए मनचाहे कॉलेज में प्रवेश लेना आसान होगा। कॉलेजों में प्रवेश की प्रक्रिया इकतीस अगस्त तक चलेगी। कुलपति की अनुमति से पंद्रह सितंबर तक प्रवेश होंगे। ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर व पीजी प्रीवियस में प्रवेश प्रथम चरण के लिए सत्रह अगस्त तक आवेदन किए जा सकते हैं। इसके अनुसार ग्यारह को पहली मेरिट लिस्ट जारी होगी। लिस्ट के तहत ही चौबीस अगस्त तक प्रवेश होगा। उसके बाद जो है सीजी ओपन स्कूल को लेकर यहाँ खबर आ रही है। तो छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल द्वारा आयोजित मुख्य एवं अवसर परीक्षा का परिणाम कल आज जो है 6 अगस्त दोपहर 12 बजे जारी किया जाएगा। पर, परिणाम ओपन स्कूल की website W W W dot S O S dot C G dot N I C dot in पर मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और कोरोना की वजह से दसवीं के बच्चों को घर पर बैठकर परीक्षा देने की सुविधा प्रदान की गई थी। छात्र वेबसाइट में जाकर अपना परिणाम देख सकते हैं। तो दसवीं ओपन का रिजल्ट आज आने वाला है बारह बजे। उसके बाद अगली खबर जो है तो ये भिलाई नगर से आ रही। तो pre PhD course work पीएचडी कार्यक्रम 2020 में प्रवेश के लिए तकनीकी विश्वविद्यालय ने व्यक्तिगत साक्षात्कार के रिजल्ट जारी कर दिए हैं। सेकंड अटेम्प्ट के इंटरव्यू में 35 में से 18 कैंडिडेट्स ही सफल हो पाए हैं। बोर्ड ऑफ एक्सपर्ट के अनुशंसा के आधार पर इसके रिजल्ट जारी किए गए हैं। तकनीकी विश्वविद्यालय द्वारा पीएचडी प्रवेश कार्यक्रम के लिए दूसरे अटेम्प्ट के इंटरव्यू में अप्लाइड मैथ्स के सभी अभ्यर्थी अयोग्य घोषित कर दिए गए हैं। इस ब्रांच के लिए कुल सात अभ्यर्थी ने इंटरव्यू दिए थे। पीएचडी कार्यक्रम में प्रवेश के लिए आठ ब्रांच में प्रवेश के लिए इंटरव्यू लिए गए थे, जिसमें से civil, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, electrical engineering, electrical electronics and telecommunication, mechanical engineering, management तथा अप्लाइड मैथ शामिल था। उसके बाद अगली खबर जो है तो जगदलपुर से है। तो छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल द्वारा प्रति वर्ष विभिन्न व्यावसायिक पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु परीक्षाओं का आयोजन किया जाता है। इसी के तहत 2020 2021-22 में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में स्नातक के बीएससी कृषि ऑनर्स, बीएससी उद्यानिकी ऑनर्स पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए आगामी 20 सितंबर को परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जिसके लिए 26 अगस्त तक आवेदन की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। व्यापम ने स्पष्ट किया है कि आवेदन ऑनलाइन ही किए जाएंगे, जिसमें आवेदन जिसमें ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि 6 अगस्त से आरंभ हो रही है और अंतिम तिथि 26 अगस्त तय की गई है। परीक्षा के लिए 17 सितंबर को प्रवेश पत्र जारी कर दिया जाएगा और 20 सितंबर को रविवार सुबह 9 बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक आयोजित होगी। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है रायगढ़ से, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन के तीनों वर्षों की क्लासेस 16 अगस्त से शुरू की जाएगी। क्लासेस ऑनलाइन होगी। उच्च शिक्षा विभाग के निर्देश के मुताबिक किसी भी स्टूडेंट को कॉलेज में आने के लिए दबाव नहीं डालना है। स्वेच्छा से आए विद्यार्थियों को ऑफलाइन पढ़ाना है। इधर कॉलेजों में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो गई है। एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगाए जा रहे हैं। दाखिला शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय द्वारा किया जा रहा है। 2 अगस्त से प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा है। तीन दिन में ही सत्रह हजार आवेदन आ चुके हैं। विश्वविद्यालय के डिप्टी रजिस्ट्रार प्रकाश त्रिपाठी ने बताया कि अभी पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन का प्रवेश शुरू किया गया है। तीस हजार सीटें हैं, जिसमें सत्रह हजार आवेदन आ गए हैं। सत्रह अगस्त तक आवेदन लिए जाएंगे। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो यहाँ पर नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने national eligibility cum entrance test NEET 2021 के लिए आवेदन की आखिरी तारीख बढ़ा दी है। इस मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में शामिल होने के इच्छुक कैंडिडेट्स अब 10 अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। पहले आवेदन की तारीख 6 अगस्त तय की गई थी। एप्लीकेशन फीस जमा करने की आखिरी तारीख भी 10 अगस्त रात ग्यारह बज के पचास मिनट कर दिया गया है। इसके अलावा एप्लीकेशन में करेक्शन के लिए विंडो 11 अगस्त से 14 अगस्त दोपहर दो बजे तक ओपन रहेगी। एनटीए ने यह फैसला स्वास्थ्य विज्ञान महानिदेशालय और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की सिफारिश पर लिया है। नीट में पास होने वाले कैंडिडेट्स को देश भर के विभिन्न मेडिकल प्रोग्राम में एडमिशन दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर अगली खबर बिलासपुर से आ रही है। तो राइट टू एजुकेशन आरटीई के पोर्टल लॉक होने से निजी स्कूलों में निःशुल्क प्रवेश लेने के लिए बच्चों के आवेदन जमा करने वाले पालक परेशान हो रहे हैं। पोर्टल के लॉक होने से नोडल अधिकारी दस्तावेज का सत्यापन नहीं कर पा रहे, जबकि दस्तावेज अप्रूवल के लिए 6 अगस्त अंतिम तिथि है। आवेदन के दस्तावेज का सत्यापन ऑनलाइन कराया जा रहा है। इसके बाद राज्य स्तर पर प्रथम लॉटरी दस आठ अगस्त को निकाली जाएगी। उसमें नाम आने पर स्कूल में बच्चों का दाखिला कराने के लिए पंद्रह अगस्त तक का समय दिया जाएगा। वहीं द्वितीय चरण में आवेदन आमंत्रित करने की तिथि 26 अगस्त निर्धारित की गई है। नोडल अधिकारी द्वारा दस्तावेज सत्यापन का कार्य करने की तिथि 2 सितंबर तक, राज्य स्तर से द्वितीय लॉटरी निकाले जाने की तिथि 15 अगस्त एवं स्कूलों में बच्चों का दाखिला कराए जाने की तिथि 11 सितंबर तय की गई है। इसके बाद अगली खबर जो है जगदलपुर से, तो BASTAR UNIVERSITY से ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट की परीक्षा देने वाले छात्रों की धूर्तता या आलसपन के नज़ारे इनकी उत्तर पुस्तिका जांच करने वाले प्रोफेसर देख रहे हैं। उत्तर पुस्तिका की जांच करने वाले प्रोफेसरों ने नाम न प्रकाशित करने की शर्त पर बताया है कि ऐसे कई छात्र हैं जिन्होंने अपनी उत्तर पुस्तिका में उत्तर खुद से नहीं लिखे हैं। ज़्यादातर छात्रों की उत्तर पुस्तिका में दो से लेकर चार लोगों की हैंडराइटिंग है। उत्तर पुस्तिका को देखकर समझ में आ रहा है कि हर प्रश्न के उत्तर अलग अलग लोगों ने हल किए हैं। इसके अलावा कुछ छात्र ऐसे भी हैं जिन्होंने पाँच पाँच प्रश्न दो या तीन पन्नों में हल कर दिया है। छात्र का, छात्र घर पर बैठकर किताब देखकर भी उत्तर कॉपी नहीं कर पाए। इसके अलावा भी उत्तर लिखने में छात्रों ने ढेरों गलतियां की है। हालांकि अभी तक बीयू मतलब BASTAR UNIVERSITY की ओर से यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि जिन छात्रों की उत्तर पुस्तिका में तीन से चार लोगों की राइटिंग है, उन्हें उत्तर के आधार पर पूरे नंबर दिए जाएंगे या फिर अलग अलग राइटिंग के आधार पर नंबर काटे जाएंगे। बीयू के कुलपति प्रोफेसर शैलेंद्र कुमार ने बताया कि उत्तर पुस्तिका हल करने के कई नियम परीक्षा विभाग ने बना रखे हैं। इनमें से एक नियम यह भी है कि उत्तर पुस्तिका खुद छात्र को हल करना है और इसमें छात्र की एक ही राइटिंग होनी चाहिए। यदि छात्र अलग अलग लोगों से उत्तर लिखवाए हैं और इसकी जानकारी प्रोफेसर देते हैं तो ऐसे छात्रों के मामले एग्जामिनेशन कमेटी के पास जाएंगे और यहीं से निर्णय होगा कि छात्र का रिजल्ट रोकने, नंबर कम करने या जो भी नियम में है वह किया जाएगा।
तो ये लापरवाही है, जब खुद घर से बैठकर देख के लिखना है तो फिर इसके पहले निर्देश में सब कुछ बताया था कि उत्तर खुद के राइटिंग में ही लिखना है, दूसरे से नहीं लिखवाना है। फिर भी चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो बारहवीं सीजी बोर्ड की परीक्षाएँ घर से बैठकर देने के बावजूद करीब सात हज़ार छात्र या तो फेल हुए या उन्हें किसी न किसी विषय में सप्लीमेंट्री आए। ऐसे छात्रों को पास होने के लिए एक और मौका मिलने वाला है। माध्यमिक शिक्षा मंडल ने सितंबर में पूरक व क्रेडिट योजना परीक्षा का आयोजन करने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए निर्देश जारी किए गए हैं। फेल और सप्लीमेंट्री वाले छात्र इस परीक्षा में शामिल होकर अपना रिजल्ट सुधार सकेंगे। बारहवीं की पूरक व क्रेडिट योजना परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। 20 अगस्त तक फॉर्म भरे जाएंगे। जिन छात्रों को पूरक मिला है या जो फेल हुए हैं वे संबंधित स्कूल में जाकर आवेदन कर सकते हैं। 21 अगस्त से 28 अगस्त तक विलंब शुल्क के साथ फॉर्म भरे जाएंगे। एक विषय की परीक्षा के लिए दो सौ रुपये, दो विषय के लिए दो सौ चालीस रुपये और दो से अधिक विषय की परीक्षा के लिए चार सौ साठ रुपये है शुल्क है। उसके बाद अगली खबर भिलाई से आ रही है। तो किताब देखकर भी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे कई छात्रों के सवालों के जवाब नहीं दे पाए हैं। इनकी पुष्टि हेमचंद विश्वविद्यालय से जारी हो रहे वार्षिक परीक्षा के नतीजों से होता है। अभी तक घोषित परिणामों में PG diploma in hotel management, PG diploma in योग में 25-25 प्रतिशत असफल रहे हैं। इसी तरह एमए भूगोल पूर्व में नवासी, एमए इतिहास में अंठानवे, एमएससी अंतिम गणित में अट्ठासी और एमए अंतिम दर्शनशास्त्र का परिणाम बयानवे प्रतिशत रहा। एमए पूर्व दर्शनशास्त्र, बीएड भाग चार तथा बी लाइब्रेरी के नतीजे घोष शत प्रतिशत रहे। अधिष्ठाता छात्र कल्याण डॉक्टर प्रशांत श्रीवास्तव ने बताया कि अगस्त के अंतिम सप्ताह में प्रस्तावित सेमेस्टर परीक्षाओं तथा प्रायोगिक परीक्षाओं नए शैक्षणिक सत्र में प्रवेश के संबंध में 6 अगस्त को दोपहर दो बजे प्राचार्यों की बैठक लेगी। स्नातक स्तर पर प्रथम वर्ष में प्रवेश के लिए विश्वविद्यालय को अभी तक अड़तीस हजार पाँच सौ चालीस आवेदन प्राप्त हुए हैं। बीस अगस्त तक प्राप्त आवेदनों की प्रावीण्य सूची बनाने के लिए कॉलेज प्रबंधन को भेजा जाएगा। इस बार सबसे अधिक आवेदन जीव विज्ञान के लिए आए हैं। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो रायपुर से, तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के प्रमाणित कोर्स में चयन के लिए 11 राज्यों में आवेदन और काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आवेदन 30 अगस्त 2021 तक किया जा सकता है। उसके बाद अगली खबर कांकेर से, तो प्रदेश के एकमात्र सैनिक स्कूल अंबिकापुर में सत्र 2021-22 के लिए कक्षा छठवीं और नौवीं में प्रवेश प्रवेश के लिए आयोजित परीक्षा के परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। इस संबंध में अधिक जानकारी के लिए सैनिक स्कूल अंबिकापुर के दूरभाष number zero triple seven four two six one six zero nine और mobile number double seven four seven zero three two triple nine पर संपर्क किया जा सकता है। उसके बाद अगली जो खबर आ रही है तो यहाँ पर वोडाफोन आइडिया फाउंडेशन की ओर से देश के प्रतिभाशाली बच्चों को प्रोत्साहन एवं सहयोग के लिए चलाए जा रहे वोडाफोन आइडिया स्कॉलरशिप 2021 के लिए नंदौर कला गांव के अंकिता राठौर, कैनिका राठौर एवं प्रभाव राठौर का चयन हुआ है। ये तीनों शक्ति विकास खंड के शासकीय पूर्व माध्यमिक विद्यालय नंदौर कला से हाल ही में उत्तीर्ण हुए हैं। तो इन्हें वीआई फाउंडेशन की ओर से बीस बीस हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि मिलेगी। तो इन्हें हम अपने चैनल की ओर से हार्दिक बधाई भी देना चाहते हैं। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो बेमेतरा से आ रही है। तो शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था कोबिया चौक बेमेतरा में व्यवसाय विद्युतकार, computer operator and programming assistant, diesel mechanic एवं मैकेनिक डीजल में प्रवेश के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। Website C G I T I dot C G state dot G O V dot in के ऑनलाइन एप्लीकेशन 2021 पर क्लिक कर ऑनलाइन आवेदन 8 अगस्त तक कर सकते हैं। पंजीयन शुल्क अनुसूचित जाति जनजाति के लिए चालीस रुपये व ओबीसी एवं सामान्य वर्ग के लिए पचास रुपये है। तो अगली खबर जो है कोरबा से, तो जिले के एकलव्य आवासीय विद्यालयों में अनुसूचित जनजाति वर्ग के विद्यार्थियों को कक्षा छठवीं में प्रवेश देने एवं नौवीं नौ व दस अगस्त को काउंसलिंग की जाएगी। सहायक आयुक्त आदिवासी विकास विभाग के अनुसार काउंसलिंग एकलव्य विद्यालय छुरी में सुबह 10 से 5 बजे तक होगी। प्रवेश के लिए मेरिट सूची में एक से नब्बे तक नाम वाले विद्यार्थियों को बुलाया गया है। सभी एकलव्य आवासीय विद्यालयों में प्रवेश के लिए चयन परीक्षा के माध्यम से योग्य उम्मीदवारों की अंतिम सूची जारी कर दी गई है। तो ये था दोस्तों छत्तीसगढ़ के शिक्षा, स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए तमाम खबरें। खबरें आपको कैसी लगी, अच्छी लगी लाइक कीजिए और कमेंट के माध्यम से आप अपनी राय भी रख सकते हैं तथा अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए और ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।